कि अग्षा पांच के हिंदी व्याकरण की बुक है जो तरुन पब्लिकेशन से ली गई है तो बेटा इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा 5 के हिंदी व्याकरण की बुक के पार्ट के बारे में तो आईए हम पार्ट सटार्ट करते हैं तो इस वीडियो में हम बात करेंगे बिटा कक्षा 5 की हिंदी व्याकरण की बुक है के पार्ट 13 जिसका नाम है सब्द भंडार तो आईए पढ़ते हैं सब्द भंडार को बच्चों भाशा के पास विशाल्ब सब्द भंडार होता है भाषा में विलोम पर्यावची अन्यकार्थी अनेक सब्दों के लिए एक सपद के रूप में हजारों सब्दों का भंडार होता है। यहां हम उन में से कुछ सब्दों का पिरचे दे रहा हैं। तो आईए विलोम शब्द की ओर बढ़ते हैं। विलोम शब्द पहले जान लेते हैं कि होता क्या है एंटिनिम्स इंग्लिश में बोलते हैं विलोम शब्द का अर्थ उल्टा उल्टा अर्थ प्रकट करने वाले शब्दों को ही हम विलोम शब्द कहते हैं तो नीचे दिये गए विलोम शब्दों को पढ़ें और समझ कर तो यह हुआ आपका विलोम शब्द यह हो गया आपका तो वीडियो को पॉस्ट करके आप राइट कर लीजेगा तो आईए अब पढ़ते हैं विलोम शब्द किसे कहते हैं या विलोम शब्द का अभिप्राय क्या है तो प्रेश्ण है विलोम विलोम शब्द से क्या अभिप्राय है तो उत्तर है आपका विलोम शब्द का अर्थ उल्टा होता है या उल्टा अर्थ ट्रकट करने वाले शब्दों को ही हम विलोम कुमशब्द कहते हैं जैसे अर्थ का अनर्थ विशाल का जैसे अर्थ का अनर्थ मान का अपमान तरल का ठोश ओके अब आईए पढ़ते हैं हम लोग पर्यावाची सब्द पर्यावाची सब्द किसे कहते हैं आईए पहले हम लोग जान लेते हैं अर्थ की दृष्टी से समान होने वाले सब्द पर्यावाची सब्द कहलाते हैं इन सब्दों का अर्थ एक दूसरे से मिलता जूलता होता है पर भाव में कहीं कहीं थोड़ा अंतर भी होता है जैसे आईए बढ़ते हैं पर्यावाची सब्द विटा आपको पर्यावाची सब्द को आप वीडियो पॉस करके इसे राइट कर लीजेगा तो वीडियो पॉस करके आई होप आपको दिख रहा होगा मैंने फॉंट को बढ़ा कर दिया है तो सब्द और पर्यावाची सब्द एक सब्द के जो कई अर्थ निकले उही पर्यावाची सब्द हैं अति आग्या का हुक्म आदेश निर्देश अभिलाशा का इच्छा चाह कामना ओके बेटा आप इसे वीडियो पॉस करके आप इसे पुरा पढ़ लीजेगा और आपको अपनी कॉपी में सिर्फ और सिर्फ फाइफ ठोई लर्न करना है तो आईए थोड़ा सा इसके और आगे जानते हैं जल के पर्यावाची में ज जोड़ देने से कमल के तथा द जोड़ देने से बादल के पर्यावाची बन जाते हैं ध्यान दीजेगा ओके बिटा इसमें बोल रहा है कि जल के पर्यावाची में ज जोड़ देने से कमल तथा द जोड़ देने से बादल तो ध्यान दीजेगा ये कमल है तो नीरा ज, अम्बू ज, वारी ज, अब यहीं पे अगर हम देखें तो क्या हो जाएगा बादल का नीरा द, अम्बू द, वारी द, ओके बिटा तो बहुत ज़्यादा डिफ्रेंस नहीं है बस ज, और द का आपको ध्यान रखना है अर्थ की द्रिश्टी से लगभग समार होने वाले सब्द पर्यावाची सब्द कलाते हैं आईए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, अनेक सब्दों के लिए एक शब्द, ओके वन वर्ड शब्टि ट्यूशन, इंग्लिश में बोलते हैं बिटा तो आईए हम लोग देख लिते हैं, अपनी बात यदि कम से कम सब्दों में कहते हैं तो इससे भासा अधिक प्रभावशाली हो जाती है, भाशा के कुछ सब्द ऐसे भी होते हैं जो अनेक सब्दों के लिए, जो अनेक सब्दों के स्थान पर प्रयोग किये जा सकते हैं ऐसे सब्द अनेख सब्दों के लिए एक सब्द या स्थानापन सब्दों के नाम से जाने जाते हैं ऐसी कुछ सब्द नीचे दिये लिए गया है तो बेटा ये मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ इसे भी आपको अपनी copy में fair copy में सिर्फ five ठो ही learn करना पूरा नहीं राइट करना है, सिर्फ फाइफ ही आपको राइट करना है, तो जो देखने योगी हो, दर्शनी, जो प्रशंशा करने योगी हो, प्रशंशनी, चारो और ध्यान रखने वाला चोकन्ना, जिसकी मृत्यू हो चुकी हो, श्वरगी, जो गटनाई से प्राप्त हो, जिसका कोई अंग बिगड़ा हुआ हो, विकलांग, अब आप इसे दिव्यांग भी कह सकते हैं, दिव्यांग इसमें नहीं राइट है, चुकी ये पिशली पुस्तक थी, जो साथ पढ़ता हो, सहपाथी, सुनने वाला, शोता, बोलने वाला, वक्ता, हाथ से लिखा हुआ ह प्रयूक्त किये जाने वाले सब्द, अनेक शब्दों के लिए एक सब्द, या स्थाना पन सब्द कहलाते हैं, ओके बिटा, अनेक शब्दों के लिए एक सब्द, जैसे जो पढ़ा जा सके, पठनी, तो पठनी आपका हो गया, एक सब्द, ओके, और जो पढ़ा जा सके, य अनेक शब्द है इसे हम इस्थाना पन भी कहते हैं आईए आगे बढ़ते हैं हम लोग तो अनेकार्थी सब्द अनेकार्थी सब्द को इंग्लिश में कहते हैं words with words with various meaning तो कुछ सब्द ऐसे होते हैं जिनके एक से अधिक अर्थ होते हैं इन सब्दों का अर्थ प्रयोग के अनुशार बदलता रहता है विभिन परिस्थितियों में भिन भिन अर्थ देने वाले ये सब्द अनेकार्थी सब्द कहलाते हैं जैसे कल कल सब्द का अर्थ मशीन भी है और बीताया आने वाला दिन भी तो आईए हम लोग इसमें भी बिटा आपको सिर्फ और सिर्फ अपनी फेयर कॉपी में फाइफ हिल राइट करना है तो निम्ड के सब्दों के अर्थ और उनके वाक्य प्रयोग पर ध्यान दीजिए तो अंक का है एला अर्थ गिनती के अंक और दूसरा अंक है नाटक के भ धन उद्दिश उत्तर कहा जवाब दिशाकर कहा हाथ टैक्स पानी कहा इजजजल बिटा आपको पूरा आपको राइट नहीं करना है आप इसे सिर्फ और सिर्फ राइट फाइफ ही करोगे अपनी फेयर कॉपी में ओके आप सिर्फ और सिर्फ फाइफ ही इसको राइट करो कि इसके बारे में जानते रहेंगे आप ओके तो आईए अब देखते हैं हमने क्या शीखा विबिन परिसितियों में भिन भिन अर्थ देने वाले सब आएं तो अब आईए हम लोग देख लेता हैं शुरूति सम्भिन नार्थक शब्द हमोनी होरा हमोनिमस उके इंगलिश में कहते हैं तो बच्चों कुछ सब्द मिलता जुलता उचारण या वर्तनी होने के कारण कभी-कभी शमान लगते हैं किन्तु वे अर्थ किन्तु व अंग का गोद अंग का सरीर आपको भी बिटा इसमें से सिर्फ और सिर्फ फाइफ ही राइट करने हैं बाकी आप इसके बारे में जानते रहोगे इसे आप अपनी फेयर कौपी में सिर्फ फाइफ ही राइट करोगे लेकिन जानते पूरा रहोगे आप इसे रीट करोगे अ किसरा है अनल का आग अनिल का हवा ध्यान दीजेगा सब्द एक ही हैं लेकिन बहुत ही माइनर मतलब हलकी सी बस चेंजेज हैं मात्राओं की आधि का अभ्यस्त आधि का प्रारम ग्रिह का घर ग्रह का नक्षक्त्र ओके बिटा तो आईएव लोग देख लेते हैं कि हमने सीखा क्या तो जो सब्द वे सब्द जो सुनने के समान हों किंतु अर्थ किंतु जिनका अर्थ भिन हो वे शूतिसम भिन्नार्थक सब्द कहलाते हैं ओके बिटा तो हमने इस वीडियो में इतना पढ़ा ओके तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में मेरी पूरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू